veg arabian pulao, ये pulao फेमस है अपने हटके मसाले और एकदम ज़बरदस्त खुशबू के लिए। तो ये बनता है नॉनवेज वर्जन में। मैं इसका वेज वर्जन आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। रेसिपी को बहुत ध्यान से देखिए, एकदम हटके रेसिपी है, लेकिन टेस्ट के क्या कहने। सबसे पहले कुकर में लेने हैं एक कप भर के वॉश्ड सोया चंक्स। मैंने इन्हें भिगोया नहीं है, बस धो के और कुकर में डाल रही हूँ क्योंकि हमें इन्हें बहुत अच्छे से कुक करना है, क्योंकि इनका जो स्टॉक है हम यूज़ करने वाले हैं pulao में। अब इसके ऊपर हम डालने वाले हैं एक बड़ा कटा हुआ प्याज, थोड़े से गरम मसाले जो कि है तेज़पत्ते, थोड़े एक इंच दालचीनी का, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची। ये जो सारे मसाले हैं और दो तीन मसाले मैं डालने वाली हूँ। थोड़ा सा जीरा डालना है इसमें और इसके बाद थोड़ी सी काली मिर्च और लौंग। तो ये सारे जो मसाले हैं इनका एक स्टॉक बना लेना है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है दो इंच लहसुन अदरक के और थोड़ा सा लहसुन, और इसके बाद इसमें ज़रा सा शाही ज़ीरा डालना है। अब इसमें पानी डाल के इनका एक बेहतरीन वाला स्टॉक बना लेना है जो हम हमारे pulao में यूज़ करेंगे। अब इसमें नमक डाल के और दो कप पानी डाल के हम इसे विसल लगा लेंगे तब तक जब तक हमारा जो सोया है वो बहुत अच्छे से गल जाए। उस जो पानी है उसमें सोया का और जो मसाले हैं उनका स्टॉक अच्छे से, टेस्ट अच्छे से चला जाए। तो अब ये जो सोया है हम ड्रेन कर लेंगे, इसे बहुत अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि जो इसका टेस्ट है मसालों का और सोया का पानी में चला जाए। ये पानी हम बाद में यूज़ करेंगे। अब आती है pulao बनाने की बारी। pulao बनाने के लिए घी ही बेस्ट होता है। दो चम्मच घी डाल दें। इसके बाद इसमें डालें एक चम्मच भर के जिंजर गार्लिक का पेस्ट। इस पेस्ट को बहुत अच्छे से कुक कर लेना है, यानी इसका कच्चापन बहुत अच्छे से निकल जाना चाहिए। ये बहुत अच्छे से कुक हो जाने के बाद हम इसमें अब फिर से मसाले डालेंगे, लेकिन अब थोड़े से कम डालेंगे क्योंकि हम पहले ही pulao में ज़्यादा मसाले डाल चुके हैं। थोड़ी सी काली मिर्च, दालचीनी थोड़ी सी, और इसके बाद थोड़ा सा शाही जीरा और तेज़ पत्ते। ये मसाले डाल देने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा प्याज। प्याज को पहले से ही मैंने फ्राई करके रख दिया है। ये दो बड़े वाले प्याज हैं फ्राइड किए हुए। अगर आप चाहें तो प्याज को अभी भी इसी वक्त इसमें फ्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप साइड में फ्राई कर रख के रखते हैं तो आपका टाइम सेव हो जाएगा। इसके बाद तीन टमाटर का, छोटे वाले टमाटर का प्यूरे डाल देना है। अब इसमें डाल देना है लाल मिर्च एक चम्मच भर के। इसके बाद धनिया का पाउडर डालना है एक चम्मच भर के। और अब इसे बहुत अच्छे से स्टर करना है तब तक जब तक कि हमारा जो टमाटर है वो बहुत अच्छे से कुक हो जाए और ये जो हमारे मसाले हैं वो सिक के अपनी खुशबू छोड़ने लगे। अब आती है बारी इसमें दही डालने की, जिसे मैंने बहुत अच्छे से बीट कर लिया है। एक चौथाई कप इसमें दही डालना है। इसके बाद इसमें ऐड करना है थोड़ा सा लाइम जूस, यानी कि तकरीबन एक से डेढ़ चम्मच भर के लाइम जूस ऐड करना है। अब इन सारे मसालों को बहुत ही अच्छे से सौते कर लेना है ताकि ये आपस में ब्लेंड हो जाएँ और सिम गैस पर बहुत अच्छे से स्टर कर लें ताकि जो दही है वो फटे नहीं। और जब हमारे मसाले बहुत अच्छे से कुक हो जाएँगे तो हम इसमें ऐड करेंगे पानी जो हमने पहले से ही निकाल के रख दिया था हमारे सोया का। तो ये कप पूरा भर के हम वो पानी डाल रहे हैं। अगर आपको लगे कि वो पानी कम निकला था जो हमने सब्जियों का स्टॉक बना के रखा था तो उसमें ऐड करें पानी एक्स्ट्रा। इस तरीके से हम दो कप डालेंगे। ये है तीसरा कप, यानी कि जो हमारे चावल हैं डेढ़ कप, उसके ऊपर हमने तीन कप पानी डाला है, जिसमें हमने स्टॉक भी मिक्स कर दिया था। अब जो हमने सोया के जो चंक्स बॉईल किए थे वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। लास्टली हम इसमें ऐड करेंगे जो हमारे चावल हैं वो। ये मैंने डेढ़ कप चावल भिगो के रखे थे। एक घंटा कम से कम इन्हें भिगो के रखना है और अब इन्हें बहुत अच्छे से बॉईल करना है। तब तक बॉईल करना है जब तक कि इसका पानी बहुत अच्छे से रिड्यूस हो जाए। अब लास्ट में इसमें थोड़े से तले हुए प्याज ऊपर से डाल देने हैं, थोड़ा सा धनिया डालना है ऊपर से और फिर इसे बहुत अच्छे से ढक के, अगर आप चाहें तो ऑप्शनल है, आप ड्राई फ्रूट्स भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। अब जैसे मैं आपको एल्यूमिनियम फॉइल दिखा रही हूँ, इस तरीके से आपको एल्यूमिनियम फॉइल के साथ ढक के इसे बहुत ही अच्छे से दम देना है एकदम सिम गैस पर। ये देखिए, इसके ऊपर एक टाइट वाला वेट रख देंगे ताकि जो इसके मसाले की खुशबू है वो इंटैक्ट रहे, एकदम अंदर बंद रहे। तो 10 मिनट के बाद मैं आपको दिखाऊँगी कि ये बिरयानी कैसी बनी है। ये देखिए, इसे आप एक तरीके से दम वाले pulao भी बोल सकते हैं या तो फिर दम वाली बिरयानी भी बोल सकते हैं, जो जो एक बहुत ही सिंपल तरीका है बिरयानी बनाने का। ये देखिए, हमारा pulao तैयार है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये pulao. एक बार ज़रूर बनाएं, बना के मुझे ज़रूर बताएं कि आपका ये pulao कैसा बना था। अगर अच्छा बना था तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलें। फिर मिलेंगे एक ऐसी ही आसान रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, अपना ध्यान रखें।